आप सब ये तो जानते होंगे कि काइनत की कहराईयों में हम इंसान एक ऐसी जगा पर रहते हैं यहां टंपरेचर ना तो ज़्यादा है और ना ही कम है हमारी स्मीन सुरर से इतनी ज़्यादा दूर है कि यहां पर पाने लिकुड फार्म में मजूद है हमारी स्मीन पर बहुत स्यादा चांदा रहते हैं लेकिन सोचने और समझने के सलाहिए सिर्फ और सिर्फ अनसानों के पास है यहां पर मैं आपको बता दूँ इनसानों के अंदर की क्योरिसिटी ही इसे ये सोचने पर मजबूर करती है कि आकिर हमारी स्मीन पर लाइफ कैसे आई और इस स्वाल ने तो साइंस्तानों की नीदे उड़ा दी है कि क्या इस पूरी काइनात में हम अकेले हैं या फिर हमसे भी स्यादा कोई अड़वान सिविलाजेशन काइनात के किसी कौने में रहती है और अगर एलियन्स हमारी स्मीन पर आके तो हम उनसे बात कैसे करेंगे इन तमाम स्वालों के जवाब आप जानोगे आज किस वीडियो में तो पूरी वीडियो वाच कीजेगा और आप देख रहे हैं स्पेस वर्ड एलियन्स यानि के दूसरी दुनिया के इंसान साइंस दान इन्हें पहुत अर्से से ढून रहे हैं लेकिन आज तक हमें ऐसा कोई भी एविडियन्स नहीं मिला जो इस बात का ठोस पो देता हो के हाँ हमारी काइनत में एलियन्स मजूद है यहाँ पर एक स्वाल आता है साइंस फिक्शर मोविस में हम जो इलियन्स देखते हैं क्या हकीकत में भी वो ऐसे ही होते हैं या फिर उससे भी बहुत स्यदा मुख्लिफ होंगे यह बात आप जान ले इन स्वालों के जवाब ढूड़ना अभी तक नाममकिन है जून 2021 में अमेरिका की गौर्डमिंट ने यू एफो से रिलेटिट एक रिपोर्ट जारी की थी जिसमें ये कहा किया था कि अब तक समीन पर एलियन्स के आने के सबुत नहीं मिले लेकिन इसी रिपोर्ट में एलियन्स के मजुदगी से इनकार भी नहीं किया गया था हमारे सोलर सिस्टम के जितने भी सियारों को आर्ट तक स्टरी किया गया है साइस्टारी के मताबक उन में से कुछ सियारों पर लाइफ पोसिबल हो सकती है लेकिन इसके पारे में भी कनफर्म नहीं कहा जा सकता इसके बाद बात करते हैं हमारे करीबी सोलर सिस्टम अलफा संटोरी की अलफा संटोरी हमारी समीन से चाल लाइटिया दूर मजूद है फ्यूचर में साइस्टा यहाँ पर लाइफ को ढूनने के लिए मिशन बेचेंगे यहाँ पर एक सवाल आता है क्या हमारी स्मीन के इलावा किसी और स्यारे पर लाइफ पोसिबल हो सकती है या फिर नहीं तो ये बात आप जान लें इस सवाल का जवाब ढूनने के लिए दुनिया पर की स्पेस अरजन्सिस बहुत बड़े बड़े मिशन कम्प्रीट कर चुकी है लेकिन अभी तक उनको इस सवाल का जवाब नहीं मिला मार्च 2009 में नासा ने कैपिल स्पेस टेलेसकॉप लाँच किया था जिसमें एक अब्जरवेटरी मजूद थी जिसका मकसद हमारे सोलर सिस्टम में मजूद लाइफ को ढूनना था साइसानों ने इस टेलेसकॉप ले जमीन से दूर स्पेस में एक ऐसी जगा पर रखा था यहां से ये काइनत की कहराईयों की इंफार्मेशन जमीन पर आसानी से भीड़ सके इस टेलेसकोप ने कई सालों तक स्टार्स पर नज़र रखी ताके वो ये जान सकें कि किसी स्टार से आने वली रोशनी तद्दील होती है या नहीं अगर इसकी प्राइटनेस में चेंजिंग आती है तो फिर इसका मतलब ये है कि स्टार के सामने से कुछ गुजर रहा है हो सकता है कि ये कुछ सियारा हो अगर किसी स्टार की ब्राइटनेस कम या ज्यादा होती है तो इससे साव वाजिया हो जाता है कि कोई अबचेक्ट इसके किड़ और्बिट कर रहा है कि अपरे स्पेस टेलेसकोपने 9 साल के टाइम में हमारे सोलर सिस्टम से पाहिट 2600 सियार कि अगर कोई सियारा अपने स्टार के हैबिड़ बस उन में आता है तो फिर हम यह कह सकते हैं कि उस सियारे पर लाइफ मजूद हो सकती है अगर हम अपने मिल्की वेकलैक्सी को देखें तो इसमें ऐसे 30 क्रोड सियारे हो सकते हैं लेकिन हम इंसानों का ये सूचना बहुत ब तरह की कंडिशन में भी जिन्दा रह सकता है ये जानदार जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं इसका नाम 30 ग्रेड है जो उबलते हुए पानी में भी जिन्दा रह सकता है यहां तकि ये जानदार सुमंदर की कहराई में भी जिन्दा रह सकता है और स्पेस के अंधे रधा लगा सकते हैं कि लाइफ किसी भी स्यारे पर मजभूद हो सकती है साइस्सदान को कहना है कि यह छोटे छोटे जांदर पूरी काइनत में मजभूद हैं इसके बाद इलियन्स के पार में जानते हैं पिछले कई सालों से साइस्स में से रेडियो सिग्नल्स बेच रहे हैं ताके अगर स्पेस में इंसानों जैसे लाइब मजूद हुई तो वो उन्हें सुनकर इसका जवाब दे सकें ये बात आप जान लें एक सो साल से भी ज्यादा का वक्त हो चुका है साइसानों को स्पेस में रेडियो सिग्नल्स को बेचते हुए लेकिन अब तक एलियंस की तरफ से कोई भी जवाब नहीं मिला आखिर क्यों इसके पीछे पहुत सारी वजवात हो सकती हैं हो सकता है जैसे हम सोच रहे हैं वैसे एलियंस हमारी काइनत में मजूद ही ना हो या भी ये भी हो सकता है कि वो इतने ज्यादा दूर हो कि अब दक उन्हें हमारा रेडियो सिग्नल्न ना मिला हो अब इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता ये बात आप जान लें स्टीफन होकिंग का कहना था कि एलियेस को मैसेज पेजना हमारे लिए खत्रा साबित हो सकता है क्योंकि हो सकता है कि वो हमसे ज्यादा एडवांस हो और वो हमारे बारे में अभी तक ना जानते हो लेकिन हमारे रेडियो सिग्नल्स मिलने से वो हमें ढूंटे हुए हमारे जमीर पर आ सकते है स्टीफन होकिंग का ये भी कहना था कि इनसानों को जिन्दा रहने के लिए अगले कुछ सो सालों में जमीन को छोड़के किसी और स्यारे पर जाना पड़ेगा उसका मानना था कि एक सो साल बाद जमीर रहने के लाइक नहीं होगी ये स्वाल बहुत स्यादा एहम है अगर एलियन्स हमें मिल गए तो इस वकत हमारे पास उनसे बचने के लिए क्या उप्शन होगा साइस्दान को कहना है कि हमारी काइनत में लाइव मजूद है लेकिन वो परिशान इस बाद से है कि एलियन्स का पता चलने के बाद क्या होगा ये बात आप जान लें किसी भी स्पेस अजन्सी के पास ऐसा कोई भी इंतजाम नहीं है कि अगर एलियन्स मिल गे तो इसका हम पर क्या असर होगा और इनसे कैसे बचा जाएगा नासा की एक साइस्दान का कहना है कि हम तो ये भी नहीं जानते कि हम जिन्ने ढूंड रहे हैं आकिर वो देखने में कैसे हैं हम ये नहीं कह सकते कि एलियन्स अच्छे होंगे हो सकता है कि वो हमारी स्पीन पर आने के बाद हम इससान को खतम कर दें और ये भी हो सकता है कि जिन्न एलियन्स को हम ढूंड रहे हैं वो हमें ही ढूंड रहे हों यहाँ पर एक स्वाल आता है आकिर हम उनसे बात कैसे करेंगे क्यूंकि हम नहीं जानते कि वो कौन सी language इस्तमाल करते हैं सबसे पहले हमें एक ऐसी language को सिखना पड़ेगा जो पूरी काइनत में इस्तमाल होती हो यहां पर एक स्वाल आता है जब aliens हमारी स्प्रीम पर आएंगे तो हम उनके साथ क्या करेंगे नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएं यहां पर सबसे मुश्कल स्वाल यह है क्या हम उनको अपने बारे में बता पाएंगे यह कुछ ऐसे स्वाल है जिनका जवाब possible नहीं है यहां पर एक और स्वाल आता है सबसे पहले aliens से पात कौन करेगा यह भी नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएं साइस्टान को कहना है कि ना तो aliens की मजूद्गी से इंकार किया जा सकता है और ना ही सबूत के साथ यह कहा जा सकता है कि हम इनसान aliens को ढूंड पाएंगे इन्हें ढूंडने की कोशिश हमेशा जारी रहेगी लेकिन हमें किसी दूसरे सियारप पर जाना होगा आप इसके बारे में क्या कहते हैं नीचे कमर्स करके जरूर बताएं वीडियो ची लगी तो लाइक करने के साथ साथ इसे आगे भी शेयर करें मिलते हैं एक और amazing वीडियो में अपना पहुत सारा ख्यार के अलाँ हाफीज झालाँ है झालाँ है झालाँ है करें